नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
केंद्र सरकार के तीन कृषि कानूनों के खिलाफ पिछले दो महीने से अधिक समय से दिल्ली के विभिन्न बॉर्डरों पर हजारों किसान जमे हुए हैं। बता दें, सरकार के साथ ग्यारहवें दौर की वार्ता विफल रही है। किसान कृषि बिल को वापस लेने और एमएसपी पर कानून बनाने की अपनी मांग पर अब भी अड़े हुए हैं। इस बीच किसान आंदोलन में सबसे बड़े नेता के रूप में उभरे भारतीय किसान यूनियन के प्रवक्ता राकेश टिकैत ने न्यूज चैनल आज तक के खास कार्यक्रम सीधी बात में केंद्र सरकार से लेकर विपक्ष तक को अपना निशाना बनाया। साथ ही उन्होंने दिल्ली हिंसा से लेकर चुनाव लड़ने की बात भी बेबाकी से अपना पक्ष रखा। मौसम विभाग के अनुसार झारखंड के उत्तरी और मध्य क्षेत्र के जिले रांची, डाल्टनगंज, गढ़वा, चतरा, कोडरमा, लातेहार, लोहरदगा, रामगढ़, गुमला, बोकारो, हजारीबाग, गिरिडीह में कहीं कहीं शीतलहर चलने की संभावना है। आठ फरवरी को उत्तर पश्चिम और दक्षिण पश्चिम जिले गुमला, पश्चिमी और पूर्वी सिंहभूम, सिमडेगा में कहीं कहीं शीतलहर चल सकती है। मौसम पूर्वानुमान में रविवार को रांची, रामगढ़, बोकारो, गुमला, खूंटी, सिमडेगा, पूर्वी और पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां का न्यूनतम तापमान 11 से 12 डिग्री सेल्सियस के बीच रहेगा। बता दें, राज्य के शेष अन्य जिलों का न्यूनतम तापमान 9 से 10 डिग्री के बीच रहेगा। झारखंड के शिक्षा मंत्री को 8 फरवरी को अस्पताल से मिलेगी छुट्टी। झारखंड के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो कोरोना वायरस के गंभीर संक्रमण को मात देकर दो दिन बाद अस्पताल से डिस्चार्ज हो जाएंगे। बता दें, कोरोना से संक्रमित होने के बाद उनके फेफड़े में गंभीर संक्रमण फैल गया था, जिसकी वजह से उनका फेफड़ा ट्रांसप्लांट करना पड़ा। अब वह पूरी तरह से स्वस्थ हैं और 8 फरवरी को चेन्नई के एमजीएम हेल्थ केयर हॉस्पिटल से उन्हें छुट्टी दे दी जाएगी। किसानों के समर्थन में झारखंड में किया चक्का जाम। नए कृषि कानूनों को वापस लेने की मांग पर अड़े किसानों के समर्थन में झारखंड में भी कई जिलों में सड़क पर उतरकर लोगों ने सड़क जाम किया। बता दें, रांची, हजारीबाग, खूंटी और लातेहार और कोडरमा समेत कई जिलों में राजनीतिक पार्टियों के कार्यकर्ताओं ने सड़क जाम किया। झारखंड के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख रांची के बुट्टी मोड़ पहुंचकर चक्का जाम कार्यक्रम में शामिल हुए और किसानों का समर्थन किया। इस दौरान उनके हाथ में किसान एकता जिंदाबाद की तख्ती भी थी। पलामू के नेवी के जवान सूरज दुबे का मुंबई में मौत। झारखंड के पलामू जिले के चैनपुर थाना क्षेत्र के पुरुडीहा गांव के रहने वाले नेवी के जवान सूरज दुबे की मुंबई में मौत हो गई। बता दें, जवान सूरज दुबे 30 जनवरी से लापता था। 5 फरवरी को वह घायल स्थिति में मुंबई में मिला था। जलने से वह बुरी तरह घायल हो गया था। बताया जाता है कि जली हुई हालत में उसे छोड़ दिया गया था। अत्यधिक जलने के कारण नेवी जवान की मौत हो गई।
झारखंड में सस्ती होगी शराब। झारखंड में शराब सस्ती होगी। बता दें, मुख्यमंत्री Hemant Soren ने शराब पर लगाई गई स्पेशल एक्साइज ड्यूटी का कोरोना सेस हटाने के प्रस्ताव पर सहमति प्रदान कर दी है। उत्पाद विभाग द्वारा शराब पर 10 प्रतिशत की दर से कोरोना सेस वसूला जा रहा था। इसके हटने से शराब की मौजूदा कीमत में लगभग पाँच प्रतिशत की गिरावट आ जाएगी। बता दें, अगले दो या तीन दिनों में विभाग द्वारा शराब की नई अधिकतम बिक्री दर जारी कर दी जाएगी। संजय सेठ ने केंद्रीय बजट की तारीफ की। रांची के सांसद संजय सेठ ने केंद्रीय बजट 2021 की काफ़ी तारीफ की है। कहा है कि बजट लोक लुभावन नहीं बल्कि सर्वांगीण विकास व आत्मनिर्भरता बढ़ाने वाला है। उन्होंने बताया, कोरोना संक्रमण काल में पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्था चरमा गई है। हर देश आर्थिक संकट से जूझ रहा था। ऐसे में दुनिया के कई देशों ने हथियार बेचना शुरू किया और अपनी अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाने की कवायद शुरू की। पाँच पुलिसकर्मियों की हत्या मामले में एनआईए के रिमांड में तीन नक्सली। सरायकेला खरसावां जिले के तिरुलडीह थाना क्षेत्र में 14 जून 2019 को बीच बाजार में पाँच पुलिसकर्मियों की हत्या कर हथियार लूटने के आरोप में नक्सलियों के खिलाफ राष्ट्रीय जाँच एजेंसी की जाँच जारी है। बता दें, एनआईए ने इस केस को 13 दिसंबर 2020 को टेक ओवर किया था। इस केस में जाँच के दौरान एनआईए ने तीन हार्डकोर नक्सलियों को चार दिन के रिमांड पर लिया है। अल्पसंख्यकों के विकास के लिए कार्य कर रही भाजपा अल्पसंख्यक मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष हाजी जमाल ने कहा कि केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार अल्पसंख्यकों के सर्वांगीण विकास के लिए कार्य कर रही है। वहीं भाजपा मुस्लिम समाज के राजनीतिक पिछड़ेपन को दूर कर रही है। हाजी जमाल रांची में शनिवार को भाजपा प्रदेश कार्यालय में मीडिया से मुखातिब थे। बता दें, भाजपा अल्पसंख्यक मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने कहा कि भाजपा के स्थापना काल से ही अल्पसंख्यक समाज इसके साथ जुड़ा रहा है। झारखंड में इकतालीस नए संक्रमित की पुष्टि हुई है। झारखंड में कुल मौत की संख्या एक हज़ार सतहत्तर है। वहीं झारखंड में एक्टिव केस की संख्या चार सौ अट्ठाईस है।